Hello everyone, this is Dr. Anurag Baghel and welcome to your favorite channel Doctor's Adda. Chemistry chemistry की जब भी बात आती है और अगर पूछा जाता है कि यार तुमको कौन से चैप्टर टफ लगते हैं, तुम्हें वो कौन से चैप्टर है जो पढ़ना अच्छा नहीं लगता, तो आज ऐसे ही कुछ चैप्टर्स मैं लेके आया हूं कि which are the hardest chapter in the NEET chemistry. लेकिन मेरा मोटो ये नहीं है आपको बताना कि ये हार्डेस्ट है बेटा, मेरा मोटो इस सेशन का ये है कि अगर वो हार्डेस्ट है तो उनको इजीएस्ट वे में आपको कैसे कन्वर्ट करना है और वो इजीएस्ट वे क्या होगा कि आप उन्हें इजी बना सकते हैं। तो इस सेशन को यार जैसे कि आप हमेशा जानते हैं, make your chemistry easy with doctor ABC, आखिरी तक देखिएगा और मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा कि यार आपकी भी यही क्वेरी रहती थी ना कि ये चैप्टर सर हमको टफ लगते हैं। बीइंग अ नीट एस्पायरेंट, मैं भी जब कभी था, मैंने भी इन चैप्टर्स को ना रियलाइज करा कि टफ है, और इतने सालों से पढ़ाने के बाद मुझे आज भी यही लगता है कि बच्चों को जनरली इन्हीं चैप्टर्स में दिक्कत आती है। तो इसको कैसे सिंप्लीफाई करा जाए, क्या किया जाए, ये सारा हम इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ज्यादा चैप्टर नहीं है केमिस्ट्री में जो टफ देखने को मिले, हार्डेस्ट देखने को मिले, बहुत ही कम चैप्टर है। चलिए तो मैं बात करता हूं, जैसे कि केमिस्ट्री हमारी तीन ब्रांच में बटी हुई है। You all know it very well कि हमारी फिजिकल केमिस्ट्री एक होती है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री एक होती है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। अब अगर एज अ बायो स्टूडेंट के पर्सपेक्टिव से मैं देखूं ना मेरे बच्चों की, हम नीट की तैयारी कर रहे हैं भाई, तो हमें जो चैप्टर टफ लगता है फिजिकल केमिस्ट्री में, it is equilibrium. Most of the student को इक्विलिब्रियम टफ लगता है। जब मैं नीट एस्पायरेंट था मुझे भी टफ लगता था। अब इक्विलिब्रियम में दो पार्ट है हमारे भाई, समझना बेटा। अगर इक्विलिब्रियम टफ लगता है तो इसमें दिक्कत किस वजह से आती है, क्योंकि सर एक्चुअली क्या है ना, इसमें लॉग वाले क्वेश्चन आने लगते हैं। जब भी लॉग, एंटी लॉग आ गया, लॉग आ गया, एंटी लॉग आ गया, ऐसी चीजें हम बायो वाले बच्चों को जब भी मिलती हैं हम थोड़ा घबरा सा जाते हैं, हम थोड़ा घबरा सा जाते हैं। तो मेरे बच्चे इस चैप्टर को सिंप्लीफाई करने का एक बड़ा अच्छा सा तरीका बता रहा हूं। सबसे पहले इस चैप्टर का पहला जो पोर्शन है आपका केमिकल इक्विलिब्रियम, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, ये बहुत आसान पार्ट है। कुछ बच्चे इसको छोड़ देते हैं, चैप्टर ही छोड़ देते हैं कि यार मुझसे नहीं बन रहा। केमिकल इक्विलिब्रियम से कई बार एज it is question आ जाते हैं, तो केमिकल इक्विलिब्रियम कर लो। अब अगर बात आती है सर कि आयनिक इक्विलिब्रियम में हम जब जाते हैं तो इसमें बेटा आयनिक इक्विलिब्रियम में, आयनिक इक्विलिब्रियम में सिर्फ अगर आप देखेंगे आपका जो बफर के क्वेश्चन है, ठीक है, सॉल्ट हाइड्रोलिसिस के क्वेश्चन है, ठीक है, यहां पे लॉग एंटी लॉग ज्यादा देखने को मिलता है। तो अगर ये टॉपिक्स आपको देखने को मिल रहे हैं तो पहले प्रीवियस ईयर में देखो कि क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं। कई बार बहुत आसान क्वेश्चन पूछ लेता है लेकिन हमने चैप्टर पढ़ा ही नहीं होता है, ठीक है। और देखो कि यार लॉग क्या टफ आता है, लॉग कभी भी टफ आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो इस क्वेश्चन, इन चैप्टर्स का जो फोबिया है वो अपने अंदर से निकालिए और इनको पढ़ने की कोशिश करिए। ये दो पार्ट में बटा है, मैंने आपको बता दिया। अगला होता है सर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री।
इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में और एक और चीज, अगर इक्विलिब्रियम पढ़ रहे हो, इसको आसान बनाना है तो पीएच पे क्वेश्चन जो आते हैं उनके सारे फॉर्मूलेज एक साथ लिख लो कि भाई एसिडिक बफर का पीएच क्या है, बेसिक बफर का पीएच क्या है, ठीक है। इसके अलावा आपने स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का हाइड्रोलिसिस करा, स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस का हाइड्रोलिसिस करा तो आपको पीएच कैसे निकालेंगे, सारे फॉर्मूले एक साइड लिख लो, ये चैप्टर आसान हो जाएगा, ये चैप्टर आसान हो जाएगा। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में जनरली नर्न्स्ट इक्वेशन में हम जनरली क्या करते हैं, साइन कन्वेंशन में गलती करते हैं। एकदम बेसिक से जाओ, कब रिडक्शन हो रहा है, कब ऑक्सीडेशन हो रहा है, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज का क्या एप्लीकेशन है। अगर आप इसको बहुत थॉरोली पढ़ोगे ना, आपको समझ आएगा कि यार नहीं, ये चैप्टर टफ नहीं है। And another is thermodynamics. Thermodynamics में बच्चे गलती करते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम, मैंने देखा है, या तो कैलकुलेशन में, क्योंकि कैलकुलेशन अपने को देखने को मिलती है, या सर हम गलती करते हैं इसमें एनर्जी और वर्क के क्या एनर्जी, सॉरी हीट और वर्क के साइन कन्वेंशन में, साइन कन्वेंशन में। तो भाई आप एक बात जान लो कि साइन कन्वेंशन कब कौन सा अप्लाई करना है और उसे अपनी टेबल पे चिपका दो, आपसे ये गलतियां होना बंद हो जाएंगी। Now the another concept is कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में तो जो सबसे पहला चैप्टर है organic chemistry some basic principles and techniques, बच्चा क्लास इलेवेंथ में पढ़ता ही नहीं है। सबसे पहली बात, ऑर्गेनिक टफ लगने का सबसे बड़ा रीजन है कि क्लास इलेवेंथ में बच्चा इस चैप्टर को छोड़ चुका होता है कि यार या अच्छे से नहीं पढ़ता, क्योंकि इसमें आइसोमेरिज्म देखने को मिलेगी आपको, जीओसी देखने को मिलेगी, अलग अलग टाइप के इंडक्टिव इफेक्ट, रेजोनेटिंग इफेक्ट क्या है, हाइपर कॉन्जुगेशन क्या है। जब आपको ये बनेगा ही नहीं तो ऑर्गेनिक कैसे बनेगी, नॉमेनक्लेचर का बेसिक सी क्लियर नहीं है तो ऑर्गेनिक कैसे बनेगी, ये नहीं बनता। इसके बाद बच्चे कंप्लेंट करने लगते हैं कि हमको ऑर्गेनिक टफ लगती है। आपको ऑर्गेनिक में इस चैप्टर को बिल्ड करना है, मतलब करना है। एंड वन ऑफ द मतलब मोस्ट टफेस्ट टॉपिक जो बच्चे मानते हैं वो aldehyde, ketone and carboxylic acid class twelfth organic chemistry का। ये टफ नहीं है, इसमें याद करने को बहुत ज्यादा है। इसमें नंबर ऑफ रिएक्शंस की अगर मैं बात करूंगा, नंबर ऑफ रिएक्शन न्यूमरस आपको देखने को मिलेंगी, नंबर ऑफ रिएक्शंस आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगी, नंबर ऑफ रिएक्शंस आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगी, इसलिए लोग इसे टफ मान लेते हैं। तो मैं एक बात कहता हूं कि ऑर्गेनिक को अगर कभी भी प्रैक्टिस करना है तो इजीएस्ट तरीका ये होता है, ऑर्गेनिक की जितनी प्रैक्टिस करोगे, करत करत अभ्यास की जड़मत होत सुजान, तो जितनी प्रैक्टिस करोगे ये चैप्टर आपका बिल्ड होता जाएगा। एंड सर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, वैसे तो बायो वाले बच्चों को टफ नहीं लगता, और अगर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आपको डी एंड एफ ब्लॉक और कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री टफ लगता है तो जाके प्लेलिस्ट में मेरे लेक्चर चेक करिए, आपको मैंने इन चैप्टर्स को इतने आसानी से करा दिया। मैं कुछ तरीका बोल ही नहीं रहा ना, एनसीईआरटी पढ़ो ना कुछ, क्योंकि डी एंड एफ एनसीईआरटी में बहुत टफ तरीके से दिया गया है, आपको मैं कुछ पढ़ने बोल ही नहीं रहा। आपको डॉक्टर एबीसी के लेक्चर्स देखने हैं and you are going to rock, you are going to rock. और अगर इतना सब भी आपको हार्डेस्ट लग रहा है केमिस्ट्री में तो भाई आइए, आप लोगों के लिए जज्बा 1.0 के बच्चे यहां पे अटेंडेंस दे जाना, जज्बा 1.0 के बच्चे यहां अटेंडेंस दे जाना। उनको पता है कि केमिस्ट्री को आसान अनुराग सर ने कैसे बनाया है, केमिस्ट्री को आसान कैसे बनाया है। और अगर आप भी अपनी केमिस्ट्री को आसान बनाना चाहते हैं मैं बार बार बोल रहा हूं। तो भाई अभी मंथ एंड है, थर्टी फर्स्ट तारीख है, आपके लिए हमने जज्बा 2.0 बैच लेके आए थे जो कि आपका सितंबर से शुरू होने वाला, फर्स्ट ऑफ सितंबर से। ये बैच अगर आप मंथ एंड में बेटा लेते हैं और अगर आप मेरा कोड यूज करते हैं A B C, Anurag Baghel chemistry, doctor ABC तो आप जानते हैं, ए बी सी कोड यूज करते हैं, तो ये बैच बेटा आपको सिर्फ 1666 रुपीज में पड़ेगा, सिर्फ ओनली यार, ओनली ये बैच इतने में पड़ेगा आपको। देखिए जज्बा 1.0 के बच्चे जानते हैं कि किस क्वालिटी की एजुकेशन मैंने पढ़ाई है। मूर्खों है जो भी जज्बा 1.0 का मेरा बच्चा है, यहां पे कमेंट बॉक्स में बता देना कि हाँ भाई केमिस्ट्री को आसान नहीं ऐसा करा दिया सर ने कि पूछो मत। तो भाई मैं आज ही आपसे कह रहा हूं कि जज्बा 2.0 बैच आप ले लीजिए। इस बैच के फीचर्स अगर आप देखेंगे आपको डीपीपी वीडियो सॉल्यूशन के साथ मिल जाएंगे मेरे पूरे एडीआरपी। आपको कोई डाउट आता है तो उसका डाउट रिजोल्यूशन प्रोग्राम हमारे अड्डा का ऐप जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपको उस ऐप को डाउनलोड कर लेना। अगर कोई नया बच्चा है वहां पे आपको प्रॉपर तरीके से डाउट सॉल्व हो जाएंगे, ऑनलाइन में ऑफलाइन वाला फील मिल जाएगा। एंड सर बैच टेस्ट होते हैं, आपके टेस्ट का प्रॉपर शेड्यूल है मेरे बच्चे, with video solution, with video solution, ठीक है। तो यार आपको ये बैच अभी आज अगर आप लेते हैं 50% ऑफ में मिल जाएगा। और कोई भी क्वेरी है तो आप इस नंबर पे कॉल करके पता कर सकते हैं। मेरा बस इतना कहना है बेटा, अब सितंबर आने वाला है, सिलेक्शन की राह को और मजबूत बनाना है तो प्लीज पढ़ाई करते रहिए। और अगर एनबीटीएस भी आपने नहीं लिया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप इस कोड को यूज करेंगे, एनबीटीएस भी आपको बेटा बहुत कम और मिनिमम अमाउंट में अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि जज्बा 1.0 में मजा आया and you are excited for जज्बा 2.0 और नॉट। चलिए, थैंक यू सो मच।